इस वीडियो में मश्रूम के विबिन पर्षनों जैसे मश्रूम के परकार एवं उनको उगाने की अलग-अलग समय अवदी एवं उनकी खेती करने में आने वाली लागत था प्रकिरिया को सामिल किया गया है भारतिये बाजार के हिसाब से एवं यहां के वातावरन की अनुकूल दसा के हिसाब से तीन मुख्य मश्रूम परजातियों को उगाना किसान को मुनाफ़ा दे सकता है जिन किस्मों की खेती वयापारिक स्तर पर की जा सकती है उनमें सफेद बटन मश्रूम आइश्टर यानि बिंगरी मश्रूम सफेद दूदिया मश्रूम को सामिल किया जा सकता है इन सबी किस्मों को वरस बर अलग-अलग समय आवती में उगाया जा सकता है कम जंग है हत्वा कम समय के साथ ही इसकी खेती में लागत भी बहुत कम लगती है जबकि मुनाफा लागत से कई गुना ज्यादा मिल जाता है मश्रूम की खेती के लिए किसान किसी भी कर्षी विग्यान के अंदर या फिर कर्षी विश्य हुए द्याले में परसिक्षन ले सकता है सभी परकार की मश्रूम को किजी कच्चे या पके कमरे पथवा ऐस थाई जोंपड़ी या छपपर बना कर इसके अंदर उगाई जा सकती है क्योंकि मश्रूम को धूप की आवसिता नहीं होती मश्रूम के उथपादन के लिए भिन भिन तापमान एवं नमी की आवसिक्ता होती है और इनका उथपादन भी अलग अलग समय पर किया जाता है जैसे सफेद बटन मश्रूम का उथपादन अक्टूबर से फरवरी तक किया जाता है जब इसको तापमान 14 डिगरी सेल्सियस नियून्तम से लेकर अधिक्तम 24 डिगरी सेल्सियस तक आवसिक्ता होती है और नमी 80% से 90% तक अनुकूल रहती है दूसरी तरफ धिगरी यानि आईश्टर मश्रूम की समय अवदी फरवरी से अपरेल तक होती है जब तापमान 30 डिगरी सेल्सियस से 22 डिगरी सेल्सियस तक रहता है धिंगरी मश्रूम में कम समय लगता है एवं सफेद बटन मश्रूम के मुकाबले में कमपोस्ट बनाने में कम मेहनत एवं समय की आवसकता होती है इनके अलावा दूद्या मश्रूम में दोनों अन्य किस्मों से अलग अतिक्तम तापमान 25 डिगरी सेल्सियस से 37 डिगरी सेल्सियस तक आवसकता होती है जो जुलाई से अक्टूबर में रहता है इस परकार वरस बहर इन तीनों किस्मों का करम चलता रहता है जो सफेद बटन मश्रूम को अक्टूबर में लगाने से अंत में दूद्या मश्रूम को अक्टूबर तक उगाए जाने तक शंपन होता है धन्यवाद दोस्तो अंता तक बने रहने के लिए आगे के वीडियो में बताया जाएगा आपको कि कितने कमपोस्ट में कितना खर्च आता है और कितने जंगह में लगा सकते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे